नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। इस वक्त की बड़ी खबर Shahjil Islam से जुड़ी हुई सामने आ रही है, जहां पर आज बीडीए ने बड़ी कार्रवाई करते हुए Shahjil Islam के पेट्रोल पंप पर, अ, जो है बुलडोजर चला दिया है। आपको बता दें कि ये जो पेट्रोल पंप था वो बिना नक्शे के पास हुआ था, जिस पर आज बीडीए ने बड़ी कार्रवाई करते हुए इसे ध्वस्त कर दिया है। इसी पर ताज़ा अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज़ रूम में मौजूद है युधिष्ठिर। युधिष्ठिर, इस्लाम, अ, Shahjil Islam, उन पर बड़ी कार्रवाई हुई है, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, अ, Shahjil Islam ने अभी पिछले कुछ दिनों पहले एक भाषण दिया था और वो पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे और वो धमकी दे रहे थे योगी सरकार को। उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि पहले जब हमारे विधायक कम थे विधानसभा में तो योगी हमको उल्टा सीधा बोलते थे, लेकिन इस बार हम कम नहीं है, संख्या बल हमारा ज़्यादा है। अगर उन्होंने ज़्यादा कुछ बोला तो इस बार हमारी बंदूक की गोली चलेगी, हमारी जुबान से नहीं बल्कि इस बार बंदूक से गोली चलेगी। तो ये बात कही थी, जिसके बाद उन पर केस भी दर्ज किया गया। अब आप देखेंगे जो लोग भड़काऊ बातें करते हैं, जो नफरत फैलाते हैं, उनका काली कमाई का जो चिट्ठा होता है वो बड़ा होता है। अब ये Shahjil Islam को आप देखेंगे तो इसने अवैध रूप से नक्शा पास कराकर, नक्शा में कुछ दिखाया गया, पेट्रोल पंप खड़ा कर लिया गया और सब ये जब सब क्या किस सरकार में होता था? सपा की सरकार में। सपा सरकार में क्या होता था कि उनके जो नेता थे उनको कहते थे खाओ और खूब खिलाओ। लेकिन योगी सरकार और मोदी सरकार में क्या है कि ना तो खाएंगे ना खाने देंगे, और ज़्यादा करोगे तो कानून डंडा ऐसा बजाएंगे कि ज़िंदगी भर जेल में रहोगे। तो ये स्थिति बीजेपी की है। अब उसने अवैध रूप से पेट्रोल पंप बना, बनाया हुआ था तो उस पर कार्रवाई की है, जिसे ढा दिया गया है, जो मशीन है उनको छोड़ के बाकी सारा लेवल मिला दिया एकदम। तो उसने अवैध रूप से बनाया था, उस पर कार्रवाई हुई है। अब ये Bareilly के एक विधानसभा सीट से, भोजपुरा सीट है, वहाँ से विधायक हैं। अब ये इतने चिढ़े हुए हैं और बिलबिलाए हुए हैं, इन्हें समझ नहीं आ रहा है कि करें तो करें क्या। इसीलिए ये लोग अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं, उलूल जुलूल बयान दे रहे हैं और अपनी कट्टरता की सोच को प्रदर्शित कर रहे हैं। ये सब इनकी नीयत है। लेकिन अब योगी सरकार ने साफ कह दिया है कि सिर्फ उत्तर प्रदेश के अंदर नफरत, भड़काऊ, गुंडाराज, माफिया राज नहीं चलेगा, बुलडोजर है और कार्रवाई होगी। आप देखेंगे इस बार पुलिस ने अपना पैटर्न बदला है। पैटर्न क्या बदला है कि पिछली बार जब पुलिस जाती थी अपराधियों को पकड़ने के लिए तो गाड़ियां लेकर जाती थी, लेकिन इस बार बाबा जी का बुलडोजर लेके जाती है और बुलडोजर खड़ा कर दिया जाता है और कहा जाता है या तो आप आत्मसमर्पण कर दीजिएगा, नहीं तो ढा दिया जाएगा। अभी आपने देखा होगा कि एक वीडियो सामने आया था सहारनपुर का, दोनों ही आरोपी मुस्लिम थे। वो गैंग रेप के आरोप में जो फरार चल रहे थे, पिछली बार बच गए थे किसी तरह, लेकिन जैसे ही शपथ ली और शपथ लेने के बाद दस दिन बाद पुलिस एक्शन में आई और पुलिस ने उसकी आलीशान बिल्डिंग के पास बुलडोजर खड़ा किया और उसकी सीढ़ियों को ढा दिया। और फिर फोन किया जाता है सगे संबंधियों पर, सुन लो, या तो उनसे कह दो कि वो थाने पहुंचाए, नहीं तो भाई सीढ़ियां तोड़ी हैं, ये सब घर तोड़ दिया जाए। तो ये स्थिति योगी सरकार ने अब कर दी है। तो कहीं ना कहीं योगी सरकार में अब उन तमाम अपराधियों, माफियाओं और जितने भी बदमाश हैं उन पर एक्शन लिया जा रहा है जो पिछले कार्यकाल में बच गए थे किसी भी तरह से। अब पुलिस ने फिर से वो कार्रवाई शुरू कर दी है और भड़काऊ भाईजानों का अच्छा खासा इलाज किया जा रहा है। जो भी भड़काऊ बयानबाजी कर रहे हैं, जो नफरत फैला रहे हैं, सौहार्द बिगाड़ रहे हैं, उन सबका इलाज किया जा रहा है। और अब देखेंगे अखिलेश यादव भी बौखलाए हुए हैं। उन्होंने कैसे मुर्तजा जो एक जिहादी है, जो मंदिर पर हमला करने गया था, उसके लिंक आईएसआईएस सीरिया से मिले हैं, उसके बावजूद भी वो डिफेंड कर रहे हैं इस मामले को। तो अखिलेश यादव भी बौखलाए हुए हैं।
अखिलेश की आप बात कर रहे हैं क्योंकि सपा नेता का नाम जो है अभी आया है, इस्लाम का नाम आ गया है। वहीं पर इससे पहले देखा जाए कुरैशी का नाम आया था, कुरैशी की मीट की शॉप था, उस पर भी उन्होंने बुलडोज़र चलाया था।
अच्छा, वो, वो, वो बीएसपी के नेता हैं, मैं
जी आ, मैं वही बता रही हूँ, धीरे धीरे जो है अब एक एक करके नेताओं के नाम सामने। वहीं पे एक सपा नेता थे, उन्होंने शेखू हुसैन करके, उन्होंने जी मंदिर के पास में अपनी अवैध जो ज़मीन है उस पर कब्जा कर लिया था।
जिन्होंने मंदिर पर
तो ये जो है नेताओं के नाम जो आ रहे हैं उसी पे अखिलेश ये कह रहे हैं कि जानबूझकर ये है ना आ, उनके खिलाफ जानबूझ के भड़काया जाता है नेताओं के खिलाफ और जानबूझ के साजिश की जाती है।
एक्शन लिया जाता।
जी
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। अखिलेश यादव कह रहे हैं कि बुलडोजर जो चल रहा है वो अच्छे लोगों पर चल रहा है, वो गलत नहीं कर रहे हैं। तो अखिलेश यादव की सरकार में तो यही चलता था ना कि आतंकियों केस वापस लेना है। 2008 का जो केस था वो वापस लेना है, 11 का केस वापस लेना है, 2007 का केस वापस लेना है, जो आतंकी हमले उत्तर प्रदेश के अंदर हुए थे, बनारस में जो हुआ था, अयोध्या में जो हुआ था, इन सब के केस किसने लिए थे? अखिलेश यादव की सरकार ने 2013 में। तो इनकी नीयत बता रही है ना कि ये गुंडा और आतंकियों का साथ देते हैं। अगर नहीं देते तो ये जो केस लिए थे, 12 आतंकियों के केस वापस लिए थे 2013 में, तो क्या वो सही थे? तो अखिलेश यादव बिलबिलाए हुए हैं, बौखलाए हुए हैं, कह रहे हैं कि बुलडोजर चल रहा है, बहुत गलत चल रहा है। अच्छा, मुख्तार अंसारी ने क्या कुछ किया था, अतीक अहमद ने क्या कुछ किया था, कैसे लोगों को सता सका सताकर उनकी जमीनों को हड़पा था इन्होंने और बिल्डिंगें खड़ी कर ली थी आलीशान। क्या अखिलेश यादव को पता नहीं है? क्या अखिलेश यादव को यह पता नहीं है कि याकूब कुरैशी का नाम का एक वीएसपी का नेता जिसने अवैध रूप से मीट फैक्ट्री बना रखी है, जहां पर जाकर के पुलिस ने भी कार्रवाई की थी, उसके अलावा उसने एक अस्पताल बना बना रखा है, नाम कुछ है डॉक्यूमेंट में और काम कुछ और चल रहा है। तो ये अभी ढाने का कार्यक्रम होने वाला है, बुलडोजर पहुंच गया है, वहाँ अस्पताल को भी ढाया जाएगा और मीट फैक्ट्री को भी ढाया जाएगा।
वही वही Shahjil Islam की हम लोग बात कर रहे थे, जिस तरह से उन्होंने बयान दिया था गोली चलेगी, फिर बाद में मुकर जाते हैं, कहते हैं हमने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं, वो तो बड़ा चढ़ा के दिखा रही है बीजेपी।
देखिए, इनसे बड़ा कोई कायर नहीं हो सकता कि पहले ये भौकाल टाइट करते हैं अपने अपनी बात से कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, लास्ट में ये बौखलाते जाते हैं और गिड़गिड़ा कर घुटनों पर आ जाते हैं, कहते हैं हमने तो कहा ही नहीं। उन्हें पता है कि कैसे डंडा बजता है, अपराधियों कैसे इलाज किया जाता है, उन्हें पता है कि ऐसा ना हो कहीं गाड़ी में बैठे हैं और फिर पलट जाए गाड़ी, तो इनको डर भी लगता है इसीलिए। अब तो ये देखिए, अपराधी जैसे ही शपथ लिए योगी जी ने, उसके बाद से आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश के अंदर सैकड़ों अपराधियों ने हाथ खड़े करते हुए थाने में जा जाकर सरेंडर किया है। तो ये कानूनी राज का खौफ है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कानून चल रहा है, यहाँ तानाशाही नहीं चलती है, यहाँ सिर्फ एक ही कानून चलता है, यहाँ किसी धर्म या विशेष के आधार पर कानून नहीं चलता, कानून सबके लिए बराबर है। तो मुझे लगता है कि ये Shahjil Islam को जो सबक सिखाया गया है, इससे और नेताओं को सबक लेना चाहिए, सपा के नेताओं के, कि अगर आप भड़काऊ भाषण देंगे या भड़काऊ स्थिति पैदा करेंगे तो आपका ऐसा हिसाब किया जैसे किया जाएगा जैसे Shahjil Islam के साथ किया गया है। उसकी पेट्रोल पंप को जो है ढा दिया गया। अभी हो सकता है कि अभी तो ये शुरुआत हुई है, अभी उसके घर की जांच होंगी, उस आसपास की चीज़ों की, जो इतना बड़ा भाषण देता है, वो इतना नफरती भाषण दिया है, तो उसके पीछे कुछ तो है। और वो बहुत ही आत्मविश्वास के साथ कह रहा है कि बंदूक की गोलियां चलेंगी, तो किसका, किसके इशारों पर कहा गया, ये भी बात पता लगेगी। मुकदमा दर्ज हो गया है, केस हो गया है और जल्द ही मुझे लगता है 505 में जो नफरत फैलाना, द्वेष करना, उस धारा में जल्दी गिरफ्तार करेगी पुलिस।
बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए। तो Shahjil Islam पर जो है बड़ी कार्रवाई हुई है, बीडीए ने बड़ी कार्रवाई करते हुए उनके आज जो पेट्रोल पंप पर है उसे ध्वस्त कर दिया है। ये पेट्रोल पंप जो है वो बिना नक्शे के पास हुआ था, इसलिए इसको ध्वस्तीकरण कर दिया गया है। वहीं पर आगे आगे उनकी संपत्ति भी खंगाली जा रही है और, और भी पता लगाया जा रहा है कि उनके पास और कौन कौन सी अवैध संपत्ति है। तो इसी पर हम आपको अपडेट देते रहेंगे, आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।